हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, bitcoin 42,000 डॉलर्स के ऊपर होवर कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें ये जो 48,000 डॉलर्स, 50,000 डॉलर का आंकड़ा क्या HALVING से पहले छूता दिख सकता है? आज भी मेरे पास में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चार्ट है जो कहीं ना कहीं हमें बताता है कि HALVING से पहले हमारी उम्मीदें जिंदा रहने वाली हैं। और यहाँ पर HALVING के बाद आपने जहाँ इतना टाइम दिया ना, 400-500 दिन आप दे चुके हो ऑल टाइम हाई से 2021 के, तो अगले 500 दिन HALVING के बाद जो कि अप्रैल के अंदर होनी है, अगर दे पाए तो शायद bitcoin के अंदर ही आपको इतने अच्छे रिटर्न मिल जाए कि हमें ऑल्ट कॉइन्स की ज़रूरत ना पड़े। और क्या टारगेट हो सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। 2025 के अंदर हमारा क्या टारगेट उम्मीद कर रहे हैं, HALVING से पहले क्या उम्मीद की जा रही है। साथ के साथ में मैं आज बात करने वाला हूं 5 कॉइन की। देखो दोस्तों, ट्रेंड इज योर फ्रेंड, माहौल अच्छा हो रहा है। पिछले 6-8 महीने के अंदर बहुत लिमिटेड कॉइन्स थे। हमने ये बात ज़रूर बोली कि जो कॉइन्स हैं मौका मिल रहा है, बटोरते रहो, एंट्री लेते रहो। लेकिन पिछले 10 दिनों के अंदर हमने बहुत सारे कॉइन्स, लगभग 10-15 कॉइन्स आपके साथ में शेयर किए, 20 कॉइन, और उम्मीद करता हूं ज़्यादातर के अंदर आप 50 से 100 और कई जो कॉइन्स है उसमें 2-5x तक कमाया होगा। तो कहने का मतलब है ट्रेंड इज योर फ्रेंड, और उसको आप ऑब्जर्व करोगे, सही टाइम पे सही चीज़ें करोगे तो आप यहाँ पे पैसा बना सकते हो। तो आज भी मेरे पास में 5 कॉइन्स हैं, जैसे आईसीपी, हम यही बोलते थे ना, अब समझ में आ रहा है क्या मतलब था इसका कि मूंगफलियों मूंगफलियों के दाम पे बादाम मिल रहे हैं तो बादाम ही खा लो। डॉट साढ़े तीन चार डॉलर से साढ़े सात डॉलर। आईसीपी पाँच डॉलर पे हमने बताया था, लगभग ग्यारह बारह डॉलर तक पहुंच गया, डबल हो गया। और फाइल की बात करें, ऐसे बहुत सारे कॉइन्स हैं। और BRC20 के हमने 5 कॉइन शेयर किए थे 3-4 दिन पहले, हमने ट्रेंड को पकड़ने की कोशिश की थी और कई कॉइन 200, 300%, कई कॉइन 800% तक का रिटर्न देके गए। तो यहाँ पर इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है, आज भी मेरे पास में ऐसे 5 कॉइन है जो कहीं ना कहीं अगर गिरते हैं तो 10, 15, 20% तक गिर सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ से पंप किए जो हम फॉलो कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो वो कॉइन एक अच्छा रिटर्न आपको यहाँ पे बना के दे सकते हैं आने वाले दिनों के अंदर। उसमें से 3 कॉइन तो बहुत बढ़िया कॉइन है और 1-2 कॉइन ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको एक अच्छा क्विक प्रॉफिट बना के दे सकते हैं, लेकिन रिस्क भी उतना ही रहता है। तो सारी चीज़ों को आपने देखना है, हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है, हम अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, लेकिन आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर डिस्कस कीजिएगा और अपनी रिसर्च करना बिल्कुल मत भूलिएगा और उसके बाद डिसाइड कीजिएगा आपको क्या करना है।
अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, अगर आपको लगता है हम आपके साथ बने हुए हैं और कोशिश करते हैं जो भी सिचुएशन हो अपडेट करते रहें। बार बार मैं बोलता हूँ लाइक फिर भी हमारे पास कम आते हैं, कंपेयर करते हैं, तो यहाँ पर लाइक कीजिए, हमें भी मोटिवेट कीजिए और हमारा अगर एनालिसिस काम आता है तो सम, समझ में आता है, लोगों तक पहुँचाइए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। माफ़ कीजिएगा, हो सकता है आवाज़ थोड़ी ख़राब हो और लंबी लंबी सांसें आ रही हैं। एक तो सर्दी हो गई है, मेरी नाक बिल्कुल समझ लीजिए जैम है पिछले दो दिनों से, तो मुझे जो है थोड़ा सा बोलने में भी तकलीफ़ हो रही है। लेकिन सिचुएशन कैसी भी हो, लोकेशन यही है यूट्यूब चैनल की और यहाँ हम आपसे लगातार मिलते रहेंगे। दोस्तों, सबसे पहले मैं bitcoin की बात करता हूँ, लेकिन अगले 20 से 25 दिन, भाई साहब 20 से 25 दिन की बात करता हूँ, तो शायद bitcoin के अंदर कुछ ऐसा हो सकता है जो हम सोच भी नहीं सकते। मैं HALVING से पहले टेक्निकली क्या होता है वो तो बताऊंगा ही, लेकिन यहाँ पर ब्लूमबर्ग के एनालिस्ट हैं, जेफ की बात कर, जेम्स की बात करते हैं, माफ़ कीजिए, उनका कहना है कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऐसा नहीं है कि ब्लैक रॉक का करेगा, फिडेलिटी का करेगा, बाकी का नहीं करेगा, क्योंकि वो ये नहीं चाहेगा कि भैया वो किंग मेकर बने और जो सबसे पहले अप्रूव होगा वो कहीं ना कहीं लीड कर जाएगा। तो कहानी क्या निकल के आ रही है, उनका क्या कहना है कि भाई साहब एक साथ लगातार झड़ी लग सकती है और झड़ी लगती है तो 100 से 150 अगर बिलियन डॉलर्स आपको मार्केट के अंदर आता दिख सकता है। 100-150 बिलियन डॉलर मार्केट के अंदर आना अगले एक डेढ़ साल के अंदर, तो समझ लीजिएगा क्या स्काई रॉकेट bitcoin का प्राइस हो सकता है। और इसी को कह के हम 2024-2025 कंसीडर कर रहे हैं, एक बड़ा ही ज़बरदस्त रहना चाहिए टेक्निकली भी और न्यूज़ वाइज अगर ऐसे आता है। लेकिन अगले 20 से 25 दिन के अंदर ऐसा क्या होना है? अगले 20 से 25 दिन की अगर मैं डाटा की शेयर करता हूं आपसे, तो यहां पर जो भी विंडो है अप्रूवल की वो क्लोज हो रही है bitcoin के ईटीएफ की। जितने भी अगर आप देखोगे, जैसा भी आपको चार्ट के अंदर दिख रहा है, तो अगर इसको कंसीडर करते हैं और जैसा सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के डॉक्यूमेंट के अंदर भी निकल के आया, तो संभावनाएं बढ़ती जा रही हैं। और ब्लैक रॉक के साथ में तीसरी चौथी मीटिंग होना, लगातार कम्युनिकेट होना, bitcoin ईटीएफ जितने भी हैं उनका अमेंडमेंट करके सिक्योरिटी एक्सचेंज के साथ में अप, अप, जो है अपडेट रखना, अपडेटेड रखना अपने एप्लीकेशन को, जो भी वो चेंजेस कह रहे हैं उसको एकदम से करना, तो ये सारी चीज़ें घुमा फिरा के बात एक सौ बात की एक बात कि चांसेस यहाँ बढ़ रहे हैं और अगले 20-25 दिनों के अंदर संभावनाएं पॉसिबिलिटी 90% तक है कि हमें bitcoin के ईटीएफ अप्रूव होते दिखे। यहाँ पर आपको थोड़ा सा ऑब्जर्व करना पड़ेगा एक चार्ट को जो मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ। अगर उसकी कैलकुलेशन लेते हैं, अगर उस चार्ट को ऑब्जर्व करेंगे तो यहाँ पे मैंने फिबोनाची की रेशियो ली है और फिबोनाची की एक रेशियो शॉर्ट टर्म की मैं पहले ही बात कर लेता हूँ, चलो आपको बता दूँ 0.618 जो टेक्निकली यहाँ पे रेजिस्टेंस है वो एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस है, जो हम टारगेट भी लेके चल रहे हैं वो लगभग फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स आता है। हम उम्मीद कर रहे हैं वहाँ तक जाएगा। लेकिन अगर अभी की बात करते हैं 0.5 जो कि फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स के आसपास आता है, वो इसके लिए रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम कर रहा है। हमने आपको कभी चालीस हज़ार नहीं बोला, हमने अड़तीस हज़ार नहीं बोला, हमने छत्तीस हज़ार बोला, वहाँ पे एक रेशियो थी, हमने फिर आपको बयालीस हज़ार बोला और अभी हम जो है आपको टेक्निकली फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स बोल रहे हैं। तो ये लेवल्स बहुत ही फिबोनाची की रेशियोज बहुत ही इंटरेस्टिंगली काम करते हैं। अगर आप चाहते हो फिबोनाची के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत डिटेल के अंदर समझने के लिए चाहिए, तो आप समझ लीजिएगा जो भी एक फूल भी होता है ना, एक फूल, माफ़ कीजिए थोड़ा आउट ऑफ ट्रैक जा रहा हूँ, एक फूल भी होता है वो एक कुछ ना कुछ रेशियो के अंदर होता है। हमारा पूरी जो बॉडी है ना वो भी रेशियो के अंदर है। तो फिबोनाची भी कुछ रेशियोज को कैलकुलेट करके ये चीज़ें निकालता है कि भैया यहाँ ये आता है। तो इसके बारे में अगर चाहते हो डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। लेकिन यहाँ पे फिबोनाची की रेशियो जो फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स है 0.5, वो इम्पॉर्टेंट यहाँ पे अभी काम कर रही है। <clears throat> लेकिन अगर मैं बात करता हूँ चार्ट की, जो मैं हम बोल रहे हैं 0.618 एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पे रेजिस्टेंस होता है और हमने देखा है HALVING से पहले bitcoin बॉटम बनाने के बाद उस रेशियो को टच करता है और वो रेशियो अभी तक टच नहीं हुई है। पीछे के ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हैं तो वहां तक ये जाने की कोशिश करता है। 2018 से 2021 का साइकिल, ज़्यादा 17 से 21 के साइकिल के अंदर भी इसने ऐसा किया। लेकिन अभी की बात करते हैं, ये लगभग उसके पास है forty three, forty five, four thousand dollars के या फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स। इसीलिए दुनिया सारी बोलती है अड़तालीस हज़ार डॉलर जाएगा, अड़तालीस हज़ार डॉलर जाएगा। किसी को सपनों में नहीं आया कि अड़तालीस हज़ार डॉलर जाएगा, भैया हमने तो तपस्या की है तब हमें ये फिगर मिली है। नहीं, ये सबको इसी यही कैलकुलेशन लेके सब बोल रहे हैं। लेकिन हमने ये भी देखा है कि जब भी हर कोई वो सोचता है तो उसका उल्टा होने की कोशिश होती है, तो इसलिए हो सकता है फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर्स के आसपास यहाँ रिजेक्शन हमें देखने को मिली। लेकिन अगर आप ऑब्जर्व करते हो, अगर आप थोड़ा सा दिलेरी दिखा सके, तो यहाँ पे हमें टेंशन की ज़रूरत नहीं है। HALVING से पहले हमने अमूमन देखा है इस लेवल को टच होते देखा है। अगर नहीं भी होता है तो भी कोई परेशान होने की बात नहीं है। यहाँ पर जब ये रिजेक्ट होता है इस लेवल के आसपास, हम मान के चलते हैं कि फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स HALVING से पहले जाएगा, और अगर जैसे मैंने बताया ETF की बात हो जाती है तो विद इन नो टाइम आपको पैंता फोर्टी एट फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स भी देखने को मिल सकता है। और वहाँ से रिजेक्ट होके शायद एक अपॉर्चुनिटी मिले।
लास्ट टाइम कोरोना की वजह से अच्छा खासा मार्केट CRASH कर गई थी, अभी तो कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है ना, तो आप उम्मीद मत कीजिएगा कि भैया ये बॉटम को टेस्ट करेगा। लेकिन अगर हम पीछे के ट्रेंड को देखते हैं, वहाँ करेक्शन हमने होते देखी है। और HALVING के बाद में भी ऐसा मत सोचिएगा कि भैया स्काई रॉकेट हो जाएगा। दोनों चीज़ों को आप समझिए, फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स यहाँ एक रेजिस्टेंस मिल सकती है, ये चीज़ आपको टेक्निकली मैं बता रहा हूँ। और यहाँ पर फिर ये रिजेक्ट होके अपनी जो सपोर्ट है, जो फिबोनाची की ज़ीरो पॉइंट, अगर मैं बात करता हूँ थ्री एट टू, तो उसकी बात करते हैं तो वहाँ पर एक thirty six thousand, thirty five thousand dollars ये सपोर्ट जोन आता है, वहाँ तक आ सकता है। वहाँ पे आए और अभी तक आपने एंट्री नहीं ली है तो आप एंट्री बनाने की सोचिएगा। अभी थोड़ा सा होल्ड रखिए, होल्ड योर हॉर्सेस, वही है ना, शेयर बन के रहिए, घात लगा के बैठनी होती है। बीस हज़ार डॉलर के नीचे नहीं लिया, पच्चीस हज़ार डॉलर के नीचे, अब बेसब्र होने से कुछ नहीं होगा, अभी वेट करना ही ज़्यादा समझदारी है। तो वहाँ आए तो एंट्री बनानी है। लेकिन यहाँ पर HALVING के बाद क्या होता है अब उसको समझिए। पीछे के रिकॉर्ड को देखते हैं। HALVING, माफ़ कीजिए थोड़ा ऑफ ट्रैक जा रहा हूँ मैं, दोनों HALVING का एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मैंने लाइव देखा है HALVING होते हुए। सबको लगता है bitcoin की प्रोडक्शन आधी हो जाएगी तो दुनिया इधर से उधर हो जाएगी। एक टाइम पे मैं मंदिर में था, अगर मैं 2016 की HALVING की बात करूँ, मुझे लगता था पता ही नहीं प्राइस एकदम से शूट करेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, नॉर्मल रहा। फ्लक्चुएशन थोड़ी बहुत पैसे की हुई, हाइप ज़्यादा, हाइप पूरी थी लेकिन प्राइस के अंदर ज़्यादा फ्लक्चुएशन। ऐसी 2020 के अंदर शायद हम सारे यूट्यूबर्स थे, HALVING को एंजॉय कर रहे थे और लाइव कर रहे थे सारे मिल के, तब भी कुछ ज़्यादा खास प्राइस के अंदर फ्लक्चुएशन नहीं, थोड़ी सी मोमेंटम 2-4% की हमें देखने को मिली। तो कहने का मतलब है HALVING होते ही दुनिया इधर से उधर नहीं होने वाली है। हो सकता है उसके 1 2 3 4 महीने तक bitcoin यहाँ कंसोलिडेट करे, एक लेवल पे ट्रेड करे, दो चार पच हज़ार डॉलर के बीच में रहे, 45 से पचास हज़ार डॉलर के बीच में रहे, अगर bitcoin ईटीएफ अप्रूव नहीं होते हैं तो यहाँ पर वो रहे। और उसके बाद 500 दिन HALVING से दे दीजिएगा, जहाँ इतने दिए 500 दिन मतलब सवा डेढ़ साल अगर आप दे दोगे तो यहाँ पर पूरे चांसेस हैं। अगर पीछे के ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हैं तो bitcoin का जो मैंने बताया ना फिबोनाची की रेशियो, एक रेशियो आती है 3.618, वहां तक गया और फिर रिजेक्ट होकर फिर 69,000 डॉलर्स बनाया। तो अगर उसी चीज़ को कैलकुलेट करते हैं, 3.618 की रेशियो को लेते हैं, तो bitcoin का प्राइस 2 लाख डॉलर भी अगले 500 दिनों में HALVING, यानी कि आज भी ले लो अगर HALVING में हमारा कुछ समझ लो कि 3 महीने रहेगा, 100 दिन, यानी कि 500-600 दिन अगले 2 साल के अंदर आपके पैसे यहाँ से कोई बड़ी बात नहीं है, फाइव एक्स फोर एक्स आपको होते दिखे। तो ये कैलकुलेशन भाई समझ के रखो, संभाल के रखो, दिमाग में फिट करके रखो, ठीक है। अगर आपको लगता है हमारी जो कैलकुलेशन है समझ में आती है bitcoin के ETF की बात करूं, और एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो रोल प्ले करेगा, हमारा बहुत ही डरा के रखा फेड ने, ठीक है, यूएसए के अंदर इंटरेस्ट रेट हाइक को लेके, इन्फ्लेशन को लेके, सीपीआई डाटा को लेके 2024 के अंदर इस रेशियो को कट करने की बात हो रही है और यहाँ तक 2024 के आखिरी तक आते आते वो लगातार कट करेंगे और ऐसी एस्टिमेशन हो रही है। तो जब बढ़ने से हमारे crypto market के अंदर पैनिक पड़ा तो घटने से उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट भी तो पड़ना चाहिए। पॉजिटिव इम्पैक्ट कैसे पड़ेगा? इंटरेस्ट रेट कम होंगे, आपका यहाँ नहीं कि आप कह लीजिए लोगों के पास पैसा ज़्यादा होगा, पैसा ज़्यादा होगा तो कुछ पोर्शन तो cryptocurrency के अंदर आएगा ना, तो कह लीजिए उससे भी इम्पैक्ट पड़ेगा। bitcoin के ETF अप्रूव होते हैं तो हज़ारों करोड़ रुपए वैसे भी आना है, तो कह लीजिए जितनी ज़्यादा डिमांड होगी, जितना ज़्यादा पैसा आएगा नया और जितनी सप्लाई कम हो रही है, तो हर जगह से cryptocurrency और bitcoin को फ़ायदा यहाँ होने वाला है। समझ में आई चीज़ें? अगर आई, अगर आपको हमारी चीज़ें समझ में आ रही हैं और लगता है हमारा कंटेंट शेयर करने लायक है तो शेयर कीजिए और लाइक ज़रूर करिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कॉइन्स की। आईसीपी के अंदर पैसा कमाया, फाइल के अंदर कमाया, डॉट के अंदर कमाया, केक के अंदर कमाया, बहुत सारे और कॉइन्स हैं जिसके अंदर आपने पैसा कमाया, BRC 20 के अंदर कमाया। तो आज भी मेरे पास में ऐसे 5 कॉइन हैं जो हमें लगता है पोटेंशियल रखते हैं और जो दूसरे कॉइन से कंपेयर करते हैं उनमें से 3 कॉइन ऐसे हैं जो दूसरे कॉइन से कंपेयर करते हैं ज़्यादा नहीं बढ़े हैं, तो उनके अंदर पूरी गुंजाइश है यहाँ से एक अच्छा रिटर्न देने की। उसमें से पहला कॉइन है Theta टोकन। अगर Theta टोकन की बात करते हैं 65-70 रैंक के आसपास चल रहा है और यहाँ पे इसका प्राइस लगभग one point one, one point zero five dollar के आसपास चल रहा है। अगर ये एक डॉलर या इस लेवल पे मिलता है तो पूरा पोटेंशियल है कि ये यहाँ से 40 टू 50% का रिटर्न, यानी कि 1.5 से लेके अगर 3.5 डॉलर तक शॉर्ट टू मिड टर्म के अंदर ये देखे जा सकता है और लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहे हो तो ये पूरा पोटेंशियल रखता है। जब बुल रैली आएगी, एक बड़ा सीजन आएगा, वो 500-600 दिन की जो मैंने बात की है, तो हो सकता है ये आपको ऑल टाइम हाई भी टच करता दिखे। लेकिन समझदार आदमी क्या करता है, जैसे मैंने आपको बताया, अगर CRASH करती है तो हमें उसके लिए प्रिपेयर रहना है, तो पार्ट में बाइंग करनी है दो लेवल पे। पहले लेवल पे एक डॉलर के आसपास, दूसरा अगर ये आ जाए लगभग seven zero point seven five dollar के आसपास तो एंट्री बनाई जा सकती है। तो ये दो लेवल पे एंट्री बनाई जा सकती है। अगर हमारे दूसरे कॉइन की बात करते हैं वो है EOS। ये भी लगभग टॉप सेवेंटी, सेवेंटी फाइव रैंक के आसपास आता है। अगर मैं इसके प्राइस की बात करता हूँ 0.75 डॉलर के आसपास अगर ये मिल जाए तो यहाँ एक एंट्री अच्छी बनाई जा सकती है और दूसरी एंट्री लगभग 0.65 डॉलर।
अगर हम कंपेयर करते हैं दूसरे कॉइन से तो इसके अंदर अभी कुछ हलचल देखने को मिल रही है, लेकिन बढ़ा नहीं है। तो 1.2 1.3 डॉलर्स तक ये देखे जा सकता है शॉर्ट टर्म में, और 4 टू 5 डॉलर ये आपको बड़े लॉन्ग टर्म या टाइम फ्रेम के अंदर देखने को मिल सकता है। तो इस कॉइन पे भी फोकस किया जा सकता है। समझदारी वही है, दो पार्ट में बाइंग कीजिएगा, एक 0.75 डॉलर के आसपास मिल जाए और दूसरी लगभग 0.65 डॉलर के आसपास ये मिले तो आप एंट्री बना लीजिएगा। ऐसा ही तीसरा कॉइन है Qtum। अगर उसकी बात करते हैं तो यहाँ पर इसके अंदर अभी कोई खास पंप नहीं देखने को मिला है, वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ता दिख रहा है। अगर आपको ये तीन डॉलर के आसपास मिल जाए तो यहाँ एंट्री बनाई जा सकती है। इसका लो जो था 2.8 डॉलर था आज का। तीन डॉलर के आसपास अगर आपको एंट्री मिल जाए तो यहाँ बना लीजिएगा। इसका टारगेट मैं अगर देखता हूँ तो फाइव डॉलर के आसपास हो सकता है पहला टारगेट, यानी कि फिफ्टी टू हंड्रेड परसेंट का पोटेंशियल रखता है और आठ डॉलर तक ये जा सकता है। लेकिन अगर हम शॉर्ट टर्म में अगर देखें एंट्री बनाने की, एक तो यहाँ एंट्री बनती है और एक दूसरी एंट्री लगभग 2.6 या 2.5 डॉलर के आसपास आप ले लीजिएगा। अगर इसके ऑल टाइम हाई की बात करें, तीस डॉलर के आसपास का इसका ऑल टाइम है फोर्टी डॉलर्स, तो उससे कंपेयर करते हैं तो अभी भी ये कुछ खास पंप नहीं किया है। तो लॉन्ग टर्म में ये सारे कॉइन्स आपको हो सकता है रैली पकड़ते दिखें, तो उसके हिसाब से आप फोकस कर सकते हो। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म में देख रहे हो तो यहाँ पे एक एंट्री बनाई जा सकती है। ये तो थे दोस्तों तीन कॉइन, लेकिन आखिरी के जो दो कॉइन हैं वो रिस्की कॉइन भी है, लेकिन पोटेंशियल भी रखते हैं। अभी बाइनेंस पे एक कॉइन लिस्ट हुआ है bonk. अगर मैं bonk की बात करता हूँ तो यहाँ पर अगर उस कॉइन को कंपेयर करते हैं, अभी बाइनेंस के ऊपर लगभग zero point double zero double zero two इसके का जो है लो है आज तक का। तो यहाँ पर अगर आप देखते हो दूसरे Exchanges पे तो काफ़ी लिस्ट हो चुका था पहले, तो अगर आप एंट्री के लिए देख रहे हो इस लेवल पे देख सकते हो, और दूसरी एंट्री के लिए देख रहे हो तो लगभग zero point double zero double zero one five पे ली जा सकती है। हमने देखा है जब भी बाइनेंस पे ऐसा कॉइन लिस्ट होता है उसके बाद लो के आसपास आके वो बाउंस करने की कोशिश करता है। तो यानी कि forty, twenty five to forty, fifty percent का रिटर्न अगर ये zero point double zero double zero two के आसपास मिल जाए तो एंट्री बना लीजिएगा। इसका target zero point double zero double zero three और थ्री फाइव तक हो सकता है, जो आप लेके चल सकते हो। शॉर्ट टर्म के लिए हम इसको बोल रहे हैं ट्रेड करने के लिए, लॉन्ग टर्म में इसको होल्ड करने को हम नहीं बोल रहे हैं। तो यानी कि अब हमारा बचा एक और कॉइन जिसके बारे में हम बात करें, बीआरसी ट्रेंड से रिलेटेड है। हमने कैट, रैट, बियर, माइस, पता नहीं क्या क्या कॉइन लिस्ट होते दिखे देखे और बहुत सारे Exchanges पे, फिर बाइनेंस पे देखते हैं Sats लिस्ट हुआ। अभी एक और कॉइन चल रहा है वो है BTCS। अगर मैं बात करता हूँ BTCS, गेट पे वो ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है और दूसरे और Exchanges वो लिस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं।
लेकिन यहाँ पर इन दो कॉइन के अंदर मैं इस जो कॉइन की बात कर रहा हूँ, ये एक बहुत रिस्की कॉइन हो सकता है और Disclaimer यहाँ पर है क्योंकि कम्युनिटी नहीं है, पता नहीं है क्या करेंगे। जैसे मीम कॉइन होते हैं, कोई कॉइन किसी ने बना दिया और छोड़ दिया, वैसे पंप कर रहे हैं। किसी भी कॉइन को ले लो, रैट, मैट, बेयर, कुछ भी ले लो, कोई कोई यूज़ है उनका, बस एक फ्लो में चल रहा है। लेकिन आपको एक पर्दे के पीछे जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये ज़्यादातर कॉइन्स जो है चाइनीज़ जो है ज़्यादा चीज़ें कर रहे हैं, एक्टिवली यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो एक हाइप क्रिएट की जा रही है, हो सकता है चाइनीज़ के द्वारा की जा रही हो या किसी से भी की जा रही हो, लेकिन हमें यहाँ पैसा बनाना है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये यहाँ पर कॉइन ज़ीरो भी हो सकते हैं या इनसे कुछ रिटर्न नहीं मिले, जैसा हर बार हम आपको बोलते हैं। तो उतना रिस्क लीजिएगा कि अगर मान लो नुकसान भी हो जाए तो आप झेल सकें। तो दोस्तों BTCS की बात करते हैं, गेट पे ये अवेलेबल है, अगर आपको वहाँ ट्रेड करना है तो वहाँ पे आप जा सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, अगर आपका अकाउंट नहीं है तो वहाँ बना लीजिएगा। लेकिन हमें किस रेट पे ट्रेड करना वो आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है समझना। अगर हम इसको देखते हैं तो लगभग अगर तीन डॉलर के आसपास मिल जाए तो यहाँ पे एंट्री बनाई जा सकती है साढ़े तीन डॉलर के आसपास। आने वाले का जो टाइम में हो सकता है, जैसे Sats लिस्ट हुआ है, ऐसी Kucoin या दूसरे Exchanges पे BTCS ये भी लिस्ट होता दिखे। और अगर इसके टारगेट की बात करते हैं, आठ से लेके दस बारह डॉलर तक का ये टारगेट हो सकता है, यानी कि fifty, hundred percent, two hundred percent ये रिटर्न देके भी जा सकता है और ज़ीरो भी हो सकता है। लेकिन अगर थोड़ा सा और रिस्क ले सको और आप सब माइंड मेकअप करके चलो भैया मेरे पैसे ज़ीरो हो रहे हैं, तो ऐसे ही कुछ और कॉइन हैं जो यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हो। अभी आपने देखा Brc 20 के ट्रेंड, ठीक है ना, Brc 20 के जो ट्रेंड है, रैट आया, कैट आया, बेयर आया, ऐसे ही BTC नाम से, जैसे कि BTCS ये लिस्ट हुआ, ऐसे ही IBTC चल रहा है, FBTC चल रहा है, और यहाँ पर अगर Sbtc चल रहा है, तो ये कॉइन्स को अगर आप कंसीडर करते हो तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहे हैं। अगर इसको मैं चार्ट में दिखाता हूँ, ये, ये जो कॉइन है, एक कॉइन है Sbtc। अगर BTCS यहाँ पर एक अच्छा रिटर्न देके जा सकता है और कोई लॉजिक नहीं है, कोई तुक नहीं है, तो इस कॉइन पे भी फोकस कर सकते हो। यूनिसेट पे ये मिल जाता है, इसका यूज़ केस कुछ नहीं है, क्या होगा कुछ नहीं पता, कम्युनिटी इसकी हमें नहीं पता, तो ध्यान रखिएगा ये ज़ीरो भी पूरा पोटेंशियल रखता है होने का। लेकिन अगर इस कैटेगरी के देखते हैं तो यहाँ पे एक चीज़ जो निकल के आई, SBTC top 20 coin या फिफ्टी, 15 कॉइन के अंदर देखते हैं तो सबसे पहला अगर BTC नाम से कोई यहाँ पे आया था कॉइन फर्स्ट, अगर देखते हैं डिप्लॉय हुआ था तो SBTC हुआ था। और यहाँ पर कई लोगों ने इसके अंदर mining की है, कई लोग अभी भी यहाँ ट्रेड कर रहे हैं। तो अगर दूसरे कॉइन से कंपेयर करते हैं, जैसे BTCS की बात करते हैं, ऑब्जर्व कीजिएगा वो लगभग दस हज़ार सटोशी के आसपास ट्रेड कर रहा है, IBTC हज़ार सटोशी के आसपास ट्रेड कर रहा है, FBTC हज़ार सटोशी के आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन ये SBTC अभी भी पचास, साठ, सत्तर सटोशी के आसपास यहाँ पे ट्रेड हो रहा है।
तो कहने का मतलब है पूरा चांसेस है कि हो सकता है एक दिन लोग उठें, इसके ऊपर फोकस करना शुरू करें या कोई एक्सचेंज इसको लिस्ट कर दे, तो पूरे चांसेस हैं ये भी आपको 500, 1000, 2000, 5000 सटोसी भी होता दिखे। क्योंकि मैं BTCS की बात करता हूँ, 7-8 सटोसी पे शुरू लोगों ने इसको खरीदना बेचना शुरू किया और ये 10,000 सटोसी चला गया, यानी कि सौ डॉलर के कई लोगों के यहाँ पे लाखों रुपए बन गए। तो समझिएगा ऐसा कुछ चल रहा है और बेतुका चल रहा है। और जब ट्रेंड ऐसा चले तो बस रिस्क अगर लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन ध्यान रखिएगा ज़ीरो, जो ज़ीरो मैं बता रहा हूँ ना, उसके लिए बिल्कुल तैयार रहिएगा कि ज़ीरो भी पूरा यहाँ पे हो सकता है आपके पैसे। तो इस तरह से आप फोकस कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। हमारा कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट है जो फटाफट से आपको चाहिए तो उसके लिए नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उससे हमें फॉलो कर लीजिएगा। और ध्यान रखिएगा बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसी से हमें फॉलो कीजिएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।